मैं अनुबाला सरकारी senior secondary smart school Jamsher Khas से 8वीं कक्षा में आपका स्वागत करती हूँ। आज का हमारा विषय है कविता शिक्षण। कविता शिक्षण में हमारा उपविषय है राखी की चुनौती, जो कि एक कविता है। यह कविता सुभद्रा कुमारी चौहान जी द्वारा लिखी गई है। अर्थात राखी की चुनौती कविता की कवित्री जो हैं वो सुभद्रा कुमारी चौहान जी हैं। तो राखी से आप समझ ही गए होंगे, राखी जो एक त्यौहार है बड़ी ही धूमधाम से मनाया जाता है। तो ये त्यौहार जो है ये भाई बहन का त्यौहार होता है। तो इस कविता में जो एक बहन है उसका भाई उसके पास नहीं है राखी के अवसर पर, तो उसी के व्यथा को वर्णन करते हुए, उसी के हाव भाव जो है उसको वर्णन करती हुई ये कविता जो है सुभद्रा कुमारी चौहान जी ने लिखी है। तो ये कविता मैं अभी पढ़ूंगी आपके सामने और साथ साथ ही इसके कठिन शब्द बताते हुए व्याख्या आपको समझाऊंगी, आपने ध्यान से सुननी है। तो पहला पद्यांश है, बहन आज फूली समाती न मन में, तड़ित आज फूली समाती न घन में। तो यहाँ पे कवित्री कहती हैं कि राखी का पर्व आने पर एक बहन बड़ी खुश है। फूली ना समाती एक मुहावरा है जिसका मतलब होता है बहुत खुश होना। तो कवित्री पहली लाइन में कह रही हैं कि राखी का पर्व आने पर एक बहन बड़ी खुश है, वह उसी प्रकार फूली नहीं समा पा रही जैसे बिजली घने बादलों में फूली नहीं समाती। घटा है ना फूली समाती गगन में, लता आज फूली समाती ना वन में। यही नहीं, जैसे आकाश में जल से भरे बादल सब जगह छा जाते हैं तो बहुत ही प्रसन्न दिखाई देते हैं, उसी प्रकार यह बहन भी बहुत ही खुश है। जिस प्रकार जंगल में बिना रोक टोक के विकसित होकर कोई लता झूम उठती है, उसी प्रकार राखी का त्योहार आने पर एक बहन आज बहुत ही खुश है। अगला पद्यांश है, कहीं राखियां हैं चमक है कहीं पर, कहीं बूंद हैं पुष्प प्यारे खिले हैं। तो कवित्री कहती है कि बहन कल्पना करती है कि कई राखियां कई जगह पर सजी हुई हैं, उनकी बहुत चमक है, कहीं रिमझिम बूंदें बरस रही हैं तथा कई प्रकार के सुंदर फूल प्रकृति में खिल उठे हैं।
ये आई है राखी सहाई है पूनी, बधाई उन्हें जिनको भाई मिले हैं। पूनी मीन्स पूर्णिमा, तो पूर्णिमा के शुभ अवसर पर ही ये राखी का त्योहार जो है वो आता है। तो आज पूर्णिमा का दिन है। बहन कहती है कि आज पूर्णिमा का दिन है और यह राखी का पावन पर्व आया है और साथ में उनके लिए बधाई का संदेश लाया है जिन बहनों के भाई उनके पास हैं, क्योंकि राखी का त्योहार तो बहन भाई का ही होता है। तो तीसरा पद्यांश है कि मैं हूँ बहन किंतु भाई नहीं है, है राखी सजी पर कलाई नहीं है। तो कवित्री यहाँ पे कहती है कि एक बहन के दुख का उल्लेख करते हुए वो कहती हैं कि एक बहन सचमुच बड़ी उदास है जिसका भाई आज राखी के दिन उसके पास नहीं है। उसने थाल में राखी तो सजा रखी है परंतु उसका भाई उसके पास नहीं है। है भादों घटा किंतु छाई नहीं है, नहीं है खुशी पर रुलाई नहीं है। ये भादों का समय है पर अभी तक आकाश में जैसे घटाएं नहीं छाई हैं, उसी प्रकार मेरी प्रसन्नता का मुख्य कारण मेरा भाई मुझसे दूर है। वैसे उसे इस बात की तो खुशी है कि उसका भाई एक क्रांतिकारी देशभक्त होने के कारण अपने कर्तव्य को निभाने के लिए उससे दूर है, अर्थात देश के लिए वह उससे दूर है, इस बात का उसे गर्व भी है। तो चौथा पद्यांश है, मेरा बंधु माँ की पुकार को सुनकर के तैयार हो जेल खाने गया है। बंधु मीन्स भाई। तो बहन कहती है कि अपने मन को वो सांत्वना देते हुए कहती है कि क्या हुआ कि अगर मेरा भाई मेरे पास अब नहीं है, वह तो असल में भारत माँ की पुकार सुनकर जो दुश्मन हैं उनको सबक सिखाने के लिए सज धज कर जेल खाने में चला गया है। छीनी हुई माँ की स्वाधीनता को वह जालिम के घर से लाने गया है। तो वह किसी अपराध के अधीन जेल खाने नहीं गया है, परंतु किस लिए गया है कि जो भारत माँ की आज़ादी छीन चुकी है उसको दुश्मन के घर से वापस लाने के लिए कैद में गया है। अर्थात देश को आज़ाद करवाने के लिए जिस प्रकार बहुत सारे शूरवीरों ने, देशभक्तों ने अपनी कुर्बानियां दी थी, उसी प्रकार यह भाई भी देश के लिए जेल खाने में बंद है। इसलिए वो बहन जो है वो प्रशंसा भी कर रही है अपने भाई की यहाँ पे कि वह देश की खोई हुई जो स्वाधीनता है उसको वापस लाने के लिए कैद में बंद है। तो पांचवा पद्यांश है, कि मुझे गर्व है किंतु राखी है सूनी, वह होता खुशी तो क्या होती ना दूनी। तो यहाँ पे बहन कहती है कि अपने भाई के कारनामे को सुनकर अपने आप को वह धन्य मानती है, उसे अपने भाई पर गर्व है। दुख की बात तो बस यही है कि उसकी थाली की राखी भाई की कलाई ना होने के कारण सूनी पड़ी है। बस इतना सा ही उसे दुख है कि राखी के समय उसका भाई जो है उससे राखी बंधवाने के लिए उसके पास नहीं है। अदरवाइज वह दूसरी तरह अगर हम देखें तो वह बहुत ही खुश है। वह यह सोचती है कि अगर उसका भाई उसके पास होता तो बहुत ज़्यादा खुशी का माहौल होता। हर मंगल मनामे वह तपता है धूनी, है घायल हृदय दर्द उठता है खूनी। तो बहन कहती है कि उसकी खुशी और अधिक दुगुनी होती कि अगर किसी भी पर्व के समय उसका भाई जो है उसके पास होता। हम सभी तो यहाँ राखी के पर्व पर मंगल मना रहे हैं, पर उसका भाई कष्टों को की धुनी जो है उसे तप रहा है। धुनी तपना मीन्स कष्ट सहना। यह सब सोचकर उसका हृदय घायल सा हो गया है और बार बार उसके हृदय में सिर्फ एक हुक सी उठती है, दर्द सा उठता है और उसे लगता है कि उसका भाई जो है उसके पास होता तो ज़्यादा अच्छा होता। और ये भाई का जो वियोग है ये बहुत ही दर्दनाक होता है, ये वह बहन अपने मन में सोच रही है। तो छठा पद्यांश जो है उसे भी समझ लो बेटा। अब तो बड़े हाथ राखी पड़ी है, रेशम सी कोमल नहीं यह कड़ी है। तो यहाँ पे कवित्री कहती हैं कि एक बहन अपने उस क्रांतिकारी भाई की प्रतीक्षा कर रही है जो उसके पास आए और अपना हाथ आगे बढ़ाकर मेरी थाली में सजी राखी को ग्रहण करे। पर अब स्थिति कुछ बदल गई है, इसलिए मेरी राखी अब रेशम के धागे से बनी हुई नहीं बल्कि कठोर बन गई है। अजी देखो लोहे की ये हथकड़ी है, इसी प्रण को लेकर बहन ये खड़ी है। तो उसे लगता है कि मानो ये कोई लोहे की हथकड़ी हो। उसको लगता है कि ये एक रेशम का धागा नहीं रह गया बल्कि एक लोहे की हथकड़ी है। बहन ने भी अब प्रतिज्ञा कर ली है कि वह हथकड़ी रूपी राखी उसी भाई को पहनाएगी जो उसे पहनने का सच्चा अधिकारी होगा। तो लास्ट पैराग्राफ बेटा, आते हो भाई पुनः पूछती हूँ, विषमता के बंधन की है लाज तुमको। तो बहन बार बार अपने भाई से पूछती है कि क्या कोई मेरा सच्चा भाई है इस राखी को पहनने के लिए जो आएगा। जटिलता अथवा भीषणता के बंधन की यदि किसी को लाज होगी वही उस राखी को धारण करेगा।
तो बंदी बनो देखो बंधन है कैसा, चुनौती ये राखी की है आज तुमको। तो वह कहती है कि कोई क्रांतिकारी वीर मेरे भाई की तरह बंदी बनकर ही इस राखी के बंधन का मूल्य जान सकता है, इसलिए मैं इस राखी की सबको चुनौती देती हूँ, सबको ललकारती हूँ कि भारत माँ का कोई सच्चा सपूत बनकर इस राखी का हकदार बने। हाँ जी प्रिय बच्चों, मुझे लगता है कि आपको मेरे द्वारा समझाई हुई कविता अच्छी तरह समझ आ गई है। तो अब हम इसके अभ्यास की तरफ बढ़ते हैं। तो अभ्यास में सबसे पहले प्रश्न दिया है, गुरमुखी और देवनागरी लिपि में दिए गए शब्दों को पढ़ो और हिंदी शब्दों को लिखने का अभ्यास करो। तो ये आपके सामने 6 शब्द जो हैं ये गुरमुखी लिपि के शब्द हैं, इनको आपने देवनागरी लिपि में लिखना है। जैसे चमक, बूंद, हथकड़ी, खुशी, घर और बंदी। तो दूसरा प्रश्न है कि नीचे एक ही अर्थ के लिए पंजाबी और हिंदी भाषा में शब्द दिए गए हैं, इन्हें ध्यान से पढ़ें और हिंदी शब्दों को लिखें। तो बिजली को हिंदी में तड़ित, भैण, बहन, बदल, घन, बदली, घटा, भेदभाव, विषमता, फूल, पुष्प, वैसे फूल को भी लिख सकते हैं, उसको सुमन भी लिख सकते हैं, आसमान, गगन, पुण्या या पूर्णमासी को पुनी कहते हैं। तो उसके बाद अगला प्रश्न जो है वो है शब्दार्थ का। तो शब्दों के आपने अर्थ बताने हैं। जैसे कि कविता में मैंने आपको साथ साथ कुछ शब्दों के अर्थ बताए हैं, तो यहाँ पे भी कुछ शब्द दिए गए हैं, उनके क्या अर्थ हैं। जैसे पहला शब्द है घटा, जल भरे बादलों का समूह। दूसरा है कलाई, हाथ में हथेली के जोड़ के ऊपर गट्टा। भादों, भादों का महीना, इसे भाद्रपद भी कहते हैं, और सावन के बाद पड़ने वाला देसी महीना जो है उसको भादों कहते हैं। जालिम, जुल्म करने वाला। धूनी, ठंड से बचने के लिए जलाई जाने वाली आग। विषमता, इसे जटिलता, भीषणता, असमता भी कहते हैं। चुनौती, युद्ध या शास्त्रार्थ के लिए आह्वान या ललकार, उसे चुनौती कहते हैं। तो ये शब्दों के अर्थ हैं। अब अगला प्रश्न, प्रश्न नंबर 4, उपयुक्त शब्द भरकर काव्य पंक्तियां पूरी करें। तो ये आपके सामने कुछ पंक्तियां दी गई हैं जो रिक्त हैं बीच बीच में, उनको आपने भरना है। जैसे डैश है ना फूली समाती गगन में घटा, डैश वन में लता आज फूली समाती ना वन में। ये आई है राखी सुहाई है पूनी, बधाई उन्हें जिनको भाई मिले हैं। मेरा बंधु माँ की पुकारों को सुनकर के तैयार हो जेल खाने गया है। छीनी हुई माँ की स्वाधीनता को वह जालिम के घर में से लाने गया है। तो ये रिक्त स्थानों के बाद अब आगे है प्रश्न उत्तर। तो इस कविता में जितने भी प्रश्न हैं उनको हम अभी करेंगे। तो पहला प्रश्न है, लता कहाँ पर फूली नहीं समाती? तो उसका उत्तर है, लता वन में फूली नहीं समाती। दूसरा प्रश्न है, राखी का त्योहार किस दिन होता है? तो उसका उत्तर है, राखी का त्योहार सावन मास की पूर्णिमा के दिन होता है। तीसरा प्रश्न है, इस कविता में आई बहन का भाई कहाँ है? तो आपको बच्चे मेरी कविता की व्याख्या सुनकर समझ आ ही गया होगा इस प्रश्न का उत्तर कि क्या है इसका उत्तर, कि इस कविता में आई बहन का भाई भारत माँ की आज़ादी के लिए जेल खाने गया है। कहाँ है उसका भाई? जेल खाने में बंद है। चौथा प्रश्न है, बहन किसको बधाई देती है? उत्तर है इसका कि बहन उन बहनों को बधाई देती है जिनको भाई मिले हैं। अगला प्रश्न है, मुझे गर्व है किंतु राखी है सूनी का भाव बताएं। मीन्स इस लाइन का आपने अर्थ बताना है कि इसका अर्थ क्या है। तो इसका उत्तर है कि इस पंक्ति का भाव है कि एक बहन ऐसी है जिसका भाई देश के लिए जेल में बंद है, उसे अपने भाई पर गर्व है, परंतु भाई की कलाई पर राखी ना बांधने के कारण वह दुखी है। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर 6, राखी की चुनौती कविता भारत की स्वतंत्रता से पहले लिखी गई है या बाद में? तो इसका उत्तर है, राखी की चुनौती कविता भारत की स्वतंत्रता से पहले लिखी गई है। भारत कब स्वतंत्र हुआ था? 1947 को। तो ये कविता जो है कहाँ कब लिखी गई है? 1947 से पहले। कब लिखी है? 1947 से पहले।
तो ये थे प्रश्न उत्तर। अब हम अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, समानार्थक शब्द लिखें। समानार्थक शब्द क्या होते हैं? समान अर्थ बताने वाले शब्दों को समानार्थक शब्द कहते हैं। इन्हें पर्यायवाची शब्द भी कहा जाता है। तो कुछ शब्द आपके सामने हैं, जैसे तड़ित, पुष्प, घन, गगन, खुशी और भाई। तो इनके आपने समानार्थक शब्द बताने हैं। तो तड़ित के समानार्थक शब्द हैं बिजली, दामिनी, पुष्प, फूल, सुमन, घन, बादल, मेघ, गगन, आकाश, आसमान, खुशी, प्रसन्नता, आनंद, भाई, भ्राता, बंधु। तो समानार्थक शब्दों के बाद अगला प्रश्न हमारा है, शुद्ध करके लिखें। मीन्स आपके सामने कुछ प्रश्न दिए हैं, कुछ शब्द दिए हैं जो कि अशुद्ध हैं, गलत लिखे हुए हैं, उनके स्पेलिंग जो हैं वो गलत हैं, तो उनको आपने शुद्ध करके लिखना है। राखियाँ, राखियाँ में यहाँ बड़ी की मात्रा डाली है, लेकिन यहाँ शुद्ध राखियाँ जो है वो इस तरह होता है। विषमता, विषमता नहीं विषमता। हृदय, हृदय नहीं होता हृदय। प्रण, प्रण नहीं होता प्रण होता है, प्रण। खुशी, खुशी नहीं खुशी, छोटे ऊ की मात्रा, मात्रा का ध्यान दीजिए यहाँ पे। रुलाई, रुलाई जो है यहाँ गलत मात्रा लिखी लगाई गई है। जैसे र को आप देखिए यहाँ पे इसको गोल किया हुआ है, इसका मतलब है कि इसको र को बड़े ऊ की मात्रा डाली गई है, लेकिन रुलाई में कौन सी मात्रा आती है? छोटे ऊ की मात्रा। तो रुलाई ये जो है इसको गोल नहीं, र को र के बीच में जो मात्रा डाली है इसको गोल नहीं किया, इसलिए ये क्या है? छोटे ऊ की मात्रा है। तो रुलाई में सही जो स्पेलिंग है उसमें छोटे ऊ की मात्रा का प्रयोग होता है। हाँ जी, तो उसके बाद शुद्ध करके लिखने के बाद हमने अगला प्रश्न जो लिया है वो है मुहावरों का वाक्यों में प्रयोग करना है। तो आपके सामने कुछ मुहावरे दिए गए हैं, तो आपने उनका वाक्यों में प्रयोग करना है। तो पहला मुहावरा है फूले ना समाना। इसका अर्थ मैंने पहले भी बताया था आपको, बहुत खुश होना। क्या होता है? बहुत खुश होना। बेटे के जन्मदिन पर सारा परिवार फूला ना समाया। बहुत खुश होते हो ना जब जन्मदिन होता है, तो इसीलिए यहाँ पे हमने इस मुहावरे का प्रयोग इस तरह से किया कि बेटे के जन्मदिन पर सारा परिवार फूला ना समाया। अगला मुहावरा है धूनी तपना, बहुत कष्ट सहना। भारत की आज़ादी के लिए शूरवीर धूनी तपने से भी पीछे नहीं हटे।
धुनी तपना बहुत कष्ट सहना। तो ये इसका वाक्य आपके सामने है। आगे है खुशी दोगुनी होना, इसका मतलब भी बहुत खुश होना। ये आप जैसे मैंने फूलाना समाना का बनाया वैसा भी बना सकते हो, लेकिन यहाँ पे हमने एक और सेंटेंस लिया है, वाक्य लिया है। वो कौन सा है कि जब अमित को यह पता चला कि वह 8वीं कक्षा में प्रथम आया है तो इस खबर से उसकी खुशी दोगुनी हो गई। तो ये मुहावरे थे, इनके आपने अर्थ बताए और साथ में इनके आपने वाक्य लिखे। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा विपरीतार्थक शब्द। विपरीतार्थक जो उल्ट अर्थ बताने वाले शब्द होते हैं, इनको विलोम शब्द भी कहा जाता है। विपरीत शब्द और विलोम शब्द जो है ये दोनों का मतलब सेम ही होता है, एक जैसा होता है। धरती आकाश, आकाश धरती, पराधीनता स्वाधीनता, स्वाधीनता पराधीनता, कठोर कोमल, कोमल कठोर, अमावस पूर्णिमा, पूर्णिमा अमावस, अमंगल मंगल, मुक्ति बंधन। तो ये हो गए विपरीतार्थक शब्द। तो इसके साथ ही आपके ये जो आपकी कविता है इसकी जो अभ्यास थी ये सारा काम हमारा पूरा हुआ। तो इसको आपने सुंदर सुंदर हैंडराइटिंग में सुंदर सुंदर लिखाई के साथ अपनी कॉपी पर लिखना है। और इसके साथ ही आपके लिए एक मज़ेदार बात है, वो यह है कि आपने इसका एक रचनात्मक कार्य भी करना है। कि जैसे राखी का त्यौहार जब आता है तो आप नई नई राखियाँ बाज़ार में देखते हैं तो उन्हें कोई ना कोई तो बनाता है ना, तो आप भी इस राखी को बना सकते हो। पता है आपको कि आप भी सुंदर सुंदर राखियाँ बना सकते हो, आपके अंदर भी इतनी कला है। तो आपने भी एक अपने हाथों से सुंदर सी राखी बनानी है। जैसे कि आप तो लड़के हो या अगर लड़कियां हैं तो वो तो अपने राखी जो है संभाल के रख सकती हैं। जब राखी का त्यौहार आएगा तो आप अपने भाई को अपने हाथों से बनाई हुई राखी अगर बांधोगे तो उससे आपकी जो खुशी है वो दोगुनी हो जाएगी। तो इस तरह से आपने आपके लिए ये एक कार्य है, रचनात्मक कार्य, कि आपने सुंदर सी एक राखी अपने हाथों से बनानी है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये राखी की चुनौती कविता जो है ये अच्छी तरह समझ आ गई होगी। धन्यवाद।